हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करेंगे कि ग्राम प्रधान अपने पद पर कब निर्योग्य माना जाता है और दूसरे टॉपिक में बात करेंगे कि ग्राम प्रधान को उसके पद से हटाए जाने की शक्तियाँ कब होती हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे इसी प्रकार के आपको महत्वपूर्ण वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सकें। दोस्तों, आते हैं अपने टॉपिक पर। सबसे पहले बात करेंगे प्रधानी के पद पर निर्योग्यताएं। देखिए, कई बार क्या होता है, जब भी कोई चुनाव व्यक्ति लड़ता है तो उसकी योग्यताएं देखी जाती हैं, लेकिन कभी-कभी क्या क्या होता है कि कोई व्यक्ति उन शर्तों को पूरा नहीं करता है और निर्योग्य होता है, पद के लिए निर्योग्य होता है, फिर भी वो खड़ा हो जाता है पद पर और जीत भी जाता है। ऐसे समय में जैसे मान लीजिए कोई प्रधान बन गया है और बाद में किसी को पता चला कि ये व्यक्ति इस पद के लायक नहीं है, इस पर, पद पर जो भी शर्तें हैं उन्हें पूरा नहीं कर रहा है, निर्योग्य है, तो इन शर्तों को कारण बना के उसे हटाया भी जा सकता है। अब बात करेंगे वो कौन-कौन सी शर्तें हैं। उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस की धारा 5 के खंड का में निर्योग्यताओं को बताया गया है। देखिए, अगर कोई व्यक्ति 25 वर्ष से कम है तो वह प्रधानी के पद पर निर्योग्य है, या कोई व्यक्ति सरकारी पद पर है तो वो भी प्रधानी के पद पर निर्योग्य है। अगर कोई व्यक्ति सरकारी पद पर है, चाहे वो केंद्रीय सरकारी पद पर, चाहे वो राज्य सरकारी पद पर, और उसे किसी दुराचार के लिए उस पद से हटाया गया था, तो ऐसी कंडीशन में वो व्यक्ति प्रधानी के पद पर निर्योग्य साबित होगा। और जैसे मान लीजिए हो भी जाता है, फिर भी वो ऐसे कंडीशन में हटा भी दिया जा सकता है। मैं आपको एक उदाहरण दे दूं, बनारस में तेज बहादुर यादव जो कि बीएसएफ के जवान थे, उन्होंने अपना लोकसभा सांसद के लिए नामांकन किया था, लेकिन उनका नामांकन जो है वो रद्द हो गया था। वो इसलिए क्योंकि वो बीएसएफ से दुराचार के कारण निकाले गए थे। तो ऐसी कंडीशन में अगर मान लीजिए कोई भी व्यक्ति ऐसा है जो केंद्रीय या राज्य सरकार द्वारा दुराचार के कारण किसी लोकपद से हटाया जाता है, तो ऐसी कंडीशन में वो प्रधानी के पद पर भी निर्योग्य हो जाता है। या कोई ऐसा व्यक्ति जो किसी अनैतिक अपराध से दोष सिद्ध किया गया हो या उसे सजा हो चुकी हो। देखिए, इसमें दो कंडीशन है। अगर कोई व्यक्ति है, उस पर कोई केस चल रहा हो, जैसे मान लीजिए 302 है, 307 है, 420 है, किसी भी प्रकार का यदि विचाराधीन मामला है तो वो निर्योग्य नहीं होगा। यदि मान लीजिए वो एक बार सजा काट चुका है, न्यायालय ने उसे दोषी सिद्ध कर दिया है, तो ऐसी कंडीशन में वो प्रधानी के पद पर निर्योग्य हो जाता है, ना कि अपराध में लिप्त होने पर। ऐसा नहीं कि मामला विचाराधीन हो और वो निर्योग्य हो गया, नहीं। अगर मामला विचाराधीन है और उसमें सजा भी हो गई, कोर्ट ने दोषी साबित कर दिया, तब वो ऐसे पद पर निर्योग्य साबित हो सकता है और प्रधानी के पद से हटाया जा सकता है। अब बात करेंगे ग्राम प्रधान को प्रधान के पद से हटाए जाने की शक्तियां। उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस की धारा 14 के खंड का में जो भी शक्तियां हैं उन्हें दिया गया है। देखिए, अगर कोई व्यक्ति, कोई ग्राम प्रधान है और ग्राम के कुल सदस्यों के आधे सदस्य, आधे सदस्य से कम सदस्य ना हो, अगर आधे सदस्यों ने कारण सहित प्रस्ताव लाया है कि प्रधान को हटाया जाए, तो ऐसी स्थिति में जो भी पंचायत अधिकारी है उसके समक्ष ऐसा प्रस्ताव रखा जाएगा और उन कारणों को भी दर्शाया जाएगा। और यदि ग्राम पंचायत अधिकारी जो है वो संतुष्ट हो जाता है और उसे कारण सही लगते हैं तो वह 30 दिन के भीतर अविश्वास प्रस्ताव की कार्रवाई करेगा करेगा और यह कार्रवाई पंचायती राज अधिकारी द्वारा नियुक्त अधिकारी के संपन्न की जाएगी, जिसमें जो भी ग्राम पंचायत के सदस्य हैं वो भी इसमें हिस्सा लेंगे, जिसमें एक दो घंटे तक बहस होगी, चर्चा होगी और सदस्यों द्वारा मतदान किया जाएगा। और जो भी प्रस्ताव है वह तभी पारित हुआ माना जाएगा जब उसमें जो भी मत डालने वाले सदस्य हैं, जो भी वोटिंग कर रहे हैं, वो सदस्यों में से दो तिहाई सदस्य का बहुमत से पारित हुआ प्रस्ताव प्रस्ताव हुआ माना जाएगा। और जब प्रस्ताव पास हो जाएगा तो ऐसा पद खाली समझा जाएगा, जिसके बाद इस पद की सूचना जिला मजिस्ट्रेट और जिला पंचायती राज अधिकारी को दे दी जाएगी। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके जरूर पूछें।